लखनऊ के तीन खिलाड़ियों ने मैच पलटाया, पंजाब के खिलाफ लगभग हारा हुआ मैच जिताया। जी हाँ, पंजाब के खिलाफ लखनऊ सुपर जायंट्स को एक शानदार जीत मिली है और इसमें उसके तीन तीन खिलाड़ियों ने हीरो की भूमिका निभाई है। वैसे तो ये सिर्फ तीन खिलाड़ियों की जीत नहीं है, बल्कि इस जीत में लखनऊ के सभी खिलाड़ियों का थोड़ा थोड़ा योगदान है और इस योगदान से आरसीबी वालों को सीख लेनी चाहिए कि टीम वर्क क्या होता है, टीम एफर्ट क्या होता है और किस तरह से टीम वर्क से मैच जीते जाते हैं। अकेले विराट कोहली के भरोसे रहने से आरसीबी का जो हाल हो रहा है वो सबके सामने है। विराट कोहली को आप चाहे श्रेय दे दो या फिर उनको जिम्मेदार ठहरा दो, लेकिन हम देख रहे हैं कि सिर्फ विराट कोहली ही लड़ रहे हैं आरसीबी की तरफ से, लेकिन यहां पर, यहां पर लखनऊ की तरफ से कप्तान भी लड़े और कप्तान के साथ साथ उनके रणबांकुरे भी लड़े। इस मैच में लोकेश राहुल के स्थान पर सरप्राइजिंग रूप से nicholaspooran को कप्तान बनाया गया था और उन्होंने यहां पर अपनी कप्तानी पारी खेली है। अगर मैच की बात करें तो मैच में लखनऊ के बल्लेबाजों ने बेहतर जुझारूपन दिखाया और लगातार विकेट गिरने के बावजूद भी एक सौ निन्यानवे रनों का एक बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया। लखनऊ की तरफ से quintondecock ने ओपनिंग में आकर के अड़तीस गेंदों में तेज चौवन रन बनाए, दो छक्के पांच चौके की मदद से एक सौ बयालीस के स्ट्राइक रेट के साथ। हालांकि केएल राहुल एक छोटी सी पारी खेल सके, लेकिन ओपनिंग में आकर के उन्होंने नौ गेंद में पंद्रह रन बनाए, एक चौका एक छक्का की मदद से एक सौ छियासठ के स्ट्राइक रेट के साथ, जो कि काफी अहम रही। और इस तरह से पहले विकेट के लिए ही दोनों बल्लेबाजों ने मात्र तीन दशमलव पांच ओवरों में ही पैंतीस रन जोड़ डाले, जो एक मजबूत शुरुआत कही जा सकती है। इसके बाद हालांकि देवदत्त पडिक्कल एक बार फिर से फेल रहे, छह गेंद में नौ रन बनाए, लेकिन इसके बाद मार्कस स्टोइनिस का छोटा सा कैमियो आता है जिसने लखनऊ की रनगति को एकदम से पंख लगा दिए और जिससे लखनऊ के बल्लेबाजों ने बीसवें ओवर की अंतिम गेंद तक मेंटेन करके रखा। स्टोइनिस ने बारह गेंद में उन्नीस रन बनाए, एक सौ अट्ठावन की स्ट्राइक रेट के साथ दो छक्के लगाए। इसके बाद nicholaspooran ने कप्तानी पारी खेलते हुए इक्कीस गेंदों में शानदार बयालीस रन बनाए, तीन चौके तीन छक्कों की मदद से दो सौ के स्ट्राइक रेट के साथ। हालांकि इसके बाद बदोनी कुछ खास कर नहीं सके, लेकिन कृणाल पंड्या ने एक बार फिर अपनी उपयोगिता साबित कर दी। निचले क्रम पर इस बार कृणाल पंड्या उतरे और उन्होंने बाईस गेंदों में तेज तरह तैंतालीस रन ठोक करके लखनऊ की टीम को एक सौ निन्यानवे के पहाड़ जैसे स्कोर तक पहुंचा दिया। कृणाल ने दो छक्के चार चौके लगाए, एक सौ पचानवे उनका स्ट्राइक रेट रहा। इस तरह से बीस ओवर में लखनऊ की टीम एक सौ निन्यानवे रन बनाने में सफल रही। इसके जवाब में पंजाब की शुरुआत बहुत ही शानदार रही। उसकी ओपनिंग बल्लेबाजों में shikhardhawan और बेयरस्टो ने तूफानी शुरुआत दिलवाई। सिर्फ ग्यारह दशमलव चार ओवर में ही एक सौ दो रन की ओपनिंग पार्टनरशिप निभा करके इन दोनों बल्लेबाजों ने पंजाब की जीत सुनिश्चित कर दी। लेकिन इसके बाद कोई भी बल्लेबाज इतना बड़ा योगदान नहीं दे सका जो पंजाब की जीत के लिए पर्याप्त होता। बाद में केवल लिविंग स्टोन ही कुछ संघर्ष कर सके। सत्रह गेंद में अट्ठाईस रन उन्होंने बनाए, दो चौके दो छक्कों की मदद से एक सौ चौसठ के स्ट्राइक रेट के साथ, लेकिन बाकी सभी बल्लेबाज कुछ खास नहीं कर सके। और इस तरह से पूरी की पूरी पंजाब टीम महज एक सौ अठहत्तर रन बना सकी बीस ओवर में पांच विकेट के नुकसान पर, और इक्कीस रन से ये मैच पंजाब की टीम हार गई। अगर यहाँ पर हम लखनऊ की टीम के हीरो की बात करें तो पहले हीरो तो quintondecock है, अड़तीस गेंदों में चौवन रन बनाए। दूसरे हीरो हम कह सकते हैं nicholaspooran है, इक्कीस गेंदों में बयालीस रन बनाए। इसके बाद गेंदबाजों को पूरा पूरा श्रेय देना पड़ेगा, जिन्होंने शानदार गेंदबाजी करते हुए वापसी की और एक तरफ जीत की तरफ बढ़ रही पंजाब की टीम को करारी शिकस्त दे दी। स्पेशली mayankyadav की तारीफ करनी होगी, जिन्होंने अपना पहला मैच खेला, जी हाँ, डेब्यू मैच, और डेब्यू मैच में ही चार ओवर में सिर्फ सत्ताईस रन दिए और तीन बड़े विकेट झटक लिए। इसके अलावा मोहसिन खान ने भी दो विकेट झटके। तो एक तरह से कह सकते हैं कि लखनऊ के खिलाड़ियों ने, लखनऊ के गेंदबाजों ने बहुत ही संयम से काम लिया, उन्होंने लगातार शानदार cricket खेला और यही वजह रही कि पंजाब के जबड़े से उन्होंने जीत छीन ली। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।